इस कहानी के सुरुवात में हम एक बच्चे को समुद्र में डूबते हुए देखते हैं वो किसी तरह अपने आपको एक लगड़ी के सहारे बचाने की कोसिस कर रहा होता है अब सीनिया से सिफ्ट होती है और हम मेजी नाम की एक लड़की को देखते हैं जो अपने कुछ दोस्तों को समुद्री सिकारियों की कहानिया सुना रही होती है कि बहुत साल पहले समुद्री जानवर तट पे आके सब कुछ तबाह कर देते थे कोई भी जाज समुद्र में जाने से डरता था लेकिन सिकारियों के आने से आज वक्त बदल चुका है उन सब को जल्दी से चुप-चाप सो जाने को कहती है मेड के वहाँ से चले जाने के बाद मेजी चुपके सी वहाँ से भाग जाती है और अगले सीम में हम तुफान जहाज को देखते हैं और वहीं हम उस जहाज के कैप्टन क्रो को भी देखते हैं उसके साथ जेकब भी होता है जेकब वही बच्चा था जिसे आमने कहानी की सुरुआत में पानी में डूपते हुए देखा था उसे उस दिन कैप्टन क्रू ने बचा लिया था और तब से लेकर आज तक वो उसी के साथ रहता है और उन समुत्री जानवरों का सिकार करता है और आज वो लोग समुत्र के सबसे बड़ी जानवर रेड बलस्टर को माने आए थे कुछ दूर पे उन्हें रेड बलस्टर की होने का एहसास होता है क्यूंकि उसके उपर बहुत से परिंदे मंडरा रहे थे वहाँ कैप्टन की सबसे वफदार दोस्त सारा आती है जो उन्हें बता दिये कि वो रम पेपर आइलेंड को पार कर चुके है और उनका जाहाज अब ड्रैगमो सी की तरफ बढ़ रहा है पर तभी उन्हें वहाँ से कुछ दूर पे अपने साथी सिकारी का एक जाहाज दिखाई देता है और सायद उस पे समुतरी जानवर ने हमला किया था जिसकी वज़े से वो डूबने वाला होता है पर कैप्टन क्रो उनकी मदद करने के चकर में अपने सिकार रेट ब्लस्टर को छोड़ना नहीं चाहता था इसलिए वो उन्हें आगे बढ़ते रहने का आदेश देता है पर जेकब उससे कहता है कि सिकारीों का एक कानून है कि वो हमेंसा एक दूसरे की मदद करेंगे चाहे कुछ भी हो जाए कैप्टन क्रोस की बाते मानकर अपने जहाज को उन सिकारीों की तरफ मोड लेने को कहता है और इसके बाद सब उनकी मदद करने के लिए निकल जाते हैं और बहुत जल्द वो उन सिकारीों तक पहुँच भी जाते हैं वो देखते हैं कि उनके उपर एक खतरनाग जानवर ने हमला किया होता है पर तुफान को आता देख वो जानवर वहां से जाने लगता है और वो जानवर अब तुफान के पीछे ही पड़ा हुआ था जानवर बाहर आता है और तुफान पे हमला करने लगता है वो अपने टेंटिकल से सबको पकड़ कर मानने वाला होता है पर जेकब उन सबको छुडाने में उनकी मदद करता है और उसके एक हमले से वो जानवर वापस से पानी में चला जाता है पर अचानक से उसके एक हमले से जेकब पानी में गिर जाता है वो किसी तरह से अपने आपको उससे बचानी की कोसिस कर रहा होता है तब ही कैप्टन क्रो एक बड़े से भाली को लेकर उसकी गर्दन पेवार करता है जिसकी वज़ा से वो वही मारा जाता है पर उसके डूबने से पहले कैप्टन उसके सींग काट कर निसानी के तोर पे उपर सिप पे ले आता है पर इन सब में उनका जहाज अब पूरी तरह से डैमेज हो चुका था और उनका सिकार रेट बलस्टर भी उनके हाथ से अब जा चुका था वो वहाँ से वापस घर जाने लगते हैं ताकि वो जहाज को रिपेर करवाकर फिर वापस आकर रेट बलस्टर को पकड़ सके रात में कैप्टन जीकब से बात करता है और कहता है कि उसने इस जहाज के साथ बहुत से लडाई या लड़ी है पर इस जहाज ने कभी उसे धोका नहीं दिया और उसके जाने के बाद वो जीकब को उस जहाज का कैप्टन बनने को कहता है जीकब उससे कहता है कि वो अपनी जान पे खेलकर इस जहाज के इफाज़त करेगा और अगले सुबह वो अपने राज्य में वापस आ जाते हैं सहर के सभी लोग उनका अच्छे से सौगत करते हैं वहां मेजी भी आई होती है वो जाकर किसी तरह जीकब से बात करने की कोसिस करती है वो उससे कहती है कि उसने उनकी सारी कहानिया पड़ी है और वो भी उनके जैसा ही एक सिकारी बनना चाती है क्यूंकि उसके माबाब भी एक सिकारी थे और उन जानवरों से लड़ते लड़ते ही वो मारी गए वो भी जीकब के साथ ही उसके जहाच पे जाना चाती थी पर जीकब उसे ये बोल के मना कर दीता है इस पर मेजी उससे कैप्टन कुरो से जाकर बात करने को कहती है पर जेकब उसे पकड़ कर एक गाड़ी में बिठा देता है और उसे उसके अनातासरम छोड़ आने को कहता है अगले दिन कैप्टन कुरो जेकब और सारा के साथ राजा के महल में जाता है ताकि उन समुद्री जानवरों को मानने के लिए अपना इनाम हसिल कर शके पर वहाँ की रानी उनसे कहती है कि उन्हें रेड ब्लस्टर को मानने को कहा गया था और उनके जेनरल के मुताबिक वो लोग रेड ब्लस्टर को पकड़ने ही वाले थे पर उन्होंने उसे जानी दिया वहाँ के राजा ने अब एक नया जाहाज बनाया था जिसे वो जेनरल लेड करने वाला था और अब वो उनसी कानियों को समुद्र में जाने नहीं देना चाते थे क्यूंकि ये उन्हें बहुत महंगा पड़ रहा था पर कैप्टन इस बात से गुस्सा हो जाता है तब ही जेकब उन्हें सांत करते हुए राजा से एक आखरी चांस उने देने को कहता है ताकि वो रेड बलेश्टर को पकड़ सके और जेनरल भी अपनी तरब से इस नए जाहाज से उसे पकड़ने की कोसिस कर सकता है और जो भी उसे पहले पकड़ के ले आएगा उसी की बात मानी जाएगी राजा इसके लिए तयार हो जाता है और इसके बाद कैप्टन अपने मिसन पे निकल जाता है और वो लोग रेड बलेश्टर को पकड़ने का प्लैन बनाने लगते हैं कैप्टन करो सक को मोटिवेट करता है कि वो उस सेथान को जरूर पकड़ कर लाएंगे इसके बाद सब वहाँ पे जश्ट मनाने लगते हैं तब ही वहाँ के एक द्रम में उन्हें मेजी मिलती है उसकी बाते सुनके कैप्टन उससे इंप्रेश होता है और सारा को उसे यहां के तौर तरीके सिखाने को कहता है सारा उसे एक कमरी में ले जाकर शोने को कहती है और उसे एक छोटी सी चाकू भी देती है ताकि जब कभी जरुरत हो तो वो उसका इस्तमाल कर शके उनका जहाँ जब कापी दूर आ चुका था और वहीं उन्हें रेट बलस्टर के आने का एहसास होता है वो सब उस में हमला करने की तयारियां करने लगते हैं उनसी को अब रेड बलस्टर अपनी यो राता हुआ दिखाई दे रहा था और तभी वो अचानक से उन पर हमला कर देता है सारे सिकारी उस पे भाले से हमला करने लगते हैं जिसकी वज़ा से उनका जहाज उसके साथ अटैच हो जाता है और अब उनका जहाज रेड बलस्टर के बिल्कुल पीछे पीछे जा रहा था वो रेड बलस्टर एक जगह पे पहुँचकर गोल गोल घोमने लगता है और जहाज को पानी के अंदर खीचने लगता है जेकब कैप्टन से रसी को काट देने को कहता है क्यूंकि वो लोग डूबने वाले होते हैं पर कैप्टन ऐसा करने के लिए तयार नहीं होता है और वो उस पर अपने भाले से हमला करने ही वाला होता है कि तब ही मेजी वहाँ की रसी को काटने लगती है जिसकी वजह से वो डिस्बैलन्स हो जाता है वो जेकब से मेजी को रोकने को कहता है लेकिन जेकब भी देखता है कि उनके लोगों की जान ख़तरे में है इसलिए वो उसे रोकता नहीं है और रसी के कटते ही जाज सीडी हो जाती है पर जेकब और मेजी दोनों ही पानी में गिर जाते है वो दोनों एक छोटी बोट में सवार हो जाते है कैपटन गुसे में जेकब को मेजी को उसके पास लाने को कहता है तब ही उनके नीजे से रेड ब्लश्टर निकलता है और उनको बोट के साथ ही निगल कर वहां से पानी के अंदर चला जाता है अगले सीन में हम देखते हैं कि जेकब और मेजी उस जानवर के मूँ के अंदर बिल्कुल सुरग्चित होते हैं और उन्हें समझ नहीं आ रहा होता है कि उनके साथ क्या होने वाला है वो दोनों वहां से बाहर निकलने की कोसिस करने लगते हैं और इसी तोरण वो उस जानवर की नाप के पास पहुँच जाते हैं जहां से उन्हें बाहर कना जारा साफ साफ दिखाई दे रहा था वो जानवर एक आइलेंड की तरफ बढ़ रहा होता है जेकब उस जानवर को माने का सोचता है पर मेजी उसे बार बार समझाने की कोसिस कर रही होती है इसी बीच वो जानवर जोर से चीकता है जिससे वो दोनों उस आइलेंट पर आकर गिरते हैं और वो जानवर उस जंगल के अंदर चला जाता है रात में वो दोनों वही छुपकर आराम करते हैं इधर कैप्टन क्रो बहुत गुस्सा होता है क्योंकि उसके हाथ से आया हुआ सिकार चला गया था और उनका जहाज भी अब बहुत डैमेज हो चुगा था। कैप्टन सारा को चार्ज मुकेस आइलेंड की तरफ मोड देने को कहता है। सोबह जब मेजी उठती है तो उसे वहाँ पर ब्लू कलर का एक छोड़ा सा जानवर दिखाई देता है। जो उनके पीछे आने लगते हैं तब ही वहाँ पर उन सारे जानवरों की मा आती है। और ये दोनों किसे तरह अपने छोटे से बौट पर बैटकर भागने लगते हैं। पर तब ही वो देखते हैं कि उनके पीछे से एक बहुत बड़ा सा समुदरी केकला उन पे हमला करता है। वो जीकब को खाने ही वाला होता है कि तब ही वहाँ पर रेड ब्लश्टर आ जाता है जो उससे लड़कर इने बचाने लगता है। पर रेड ब्लश्टर उसके आगे कमचोर पढ़ रहा था। तब ही जीकब अपने भाले से उस पे हमला करता है और फिर रेड ब्लश्टर उसे पकड़कर वहाँ से दोर फेक देता है। जीकब को मेजी वहाँ पे कहीं मिल नहीं रही होती है। तब ही वो देखता है कि ब्लू मेजी को पानी के बाहर निकाल लाया है। वो दोनों अब अपने छोटे से बोट पे बैठकर वहाँ से निकलने के बारे में सोचने लगते हैं। मेजी अब रेड बलसर को इस सारों में बता कर उन्हें यहां से उनके आइलेंड पे ले जाने को कह रही होती है और तब ही रेड उनकी बोट को अपने उपर उठा लेता है और वहां से आगे बढ़ने लगता है जीकब को ये सब देख कर बिलीव नहीं हो रहा था कि वो जानवर उनकी मदद कर रहा है जीकब अपने मैप के डारेक्शन में रेड को मुडाने की कोसिस करता है पर वो रेड को समझाने में नाकाम रहता है फिर मेजी अपने अंदाज में उसे समझाती है जो उसे अच्छे से समझ में आ जाती है और रेड उनके मुताबि उस डारेक्शन में मुड़ जाता है मेजी को रेड के पीट के उपर बहुत से तीर और भाले पहसे हुए दिखाई देते हैं जिने वो निकालनी की कोसिस करने लगती है। इधर कैप्टन करो तक तक मुगेस आलेंड तक पहुंच चुका होता है। वो वहाँ ग्वेंट बेटर भी नाम की एक चुडायल से मिलने आया था। तकि वो रेट बलस्टर को मानने के लिए उससे एक सक्ति साली हतियार आसिख कर सके। वो चुडायल उसे एक पाउरफुल हतियार देने को राजी हो जाती है। जिसमें किसी भी बड़े से बड़े रक्षस को मानने का जहर होता है। पर इसके बदले मोवा कैप्टन की सारी खुसियां छीन लेने की बात करती है। रात में जेकब मेजी की वो किताब को पढ़ता है जिसमें समुदरी जानवरों के हमलों के बारे में लिखा गया होता है। पर जेकब को वो कहान या सची नहीं लगती है क्योंकि उसने कभी ऐसे टापू का नाम नहीं सुना था जिसे समुदरी जानवरों ने तबाह किया हो। बहुत सारी बाते उसमें ऐसे लिखी थी जो बिल्कुल भी सही नहीं थी। मेजी उससे कहती है कि लोग इस किताब पे परोसा करते हैं और इसलिए उन्हें ये समुदरी जानवर बोरे लगते हैं। पर क्या पता इन जानवरों ने कभी ये जंग सुरू ही ना किया हो। जेकब को अब विश्वास होने लगता है कि वो समुदरी जानवर बोरे नहीं होते हैं। अब वो लोग ड्रेगमो आइलेंड तक पहुँचने वाले होते हैं। रेड उन्हें वहाँ उतार देता है पर उसके जाने से पहले जेकब रेड ब्लस्टर से वादा करता है कि वो आज से कभी भी समुदरी जानवर का सिकार नहीं करेगा। वो ब्लू को भी वहीं उसके साथ छोड़ देते हैं। मेजी रेड से गले मिलकर उसे वहाँ से जाने को कहती है। तभी रेड उस आइलेंड की तरफ बढ़ने लगता है। वहाँ राजा के जेनरल का जहाज होता है जिसे देखकर रेड बलस्टर भड़क जाता है और वो उस जहाज की तरफ बढ़ने लगता है। जहाज के आयर में उस पर हमला करने लगती है। जी कभ और मेजी रेड को रोकने के लिए उसके पीछे भाग रहे होते हैं। पर इसमें मेजी का है लोकर वहीं गिर जाती है और तभी रेड बलस्टर एकी जेटके में उस जहाज के दूट उपड़ी कर देता है। और वो जेनरल को माने ही वाला होता है पर तभी वहाँ पे कैप्टन प्रो अपने जहाज को लेकर आ जाता है। जिसे देखकर रेड उनकी तरफ बढ़ने लगता है। हो रहा था कि वो लोग अभी भी जिन्दा है। ही कोसिस करने लगती है और जाकर उसके रसी को काटने की कोसिस करती है। इदर राजा और रानी कैप्टन करो के इस बहादुरी से बहुत खुस होते हैं और उसकी तारीफ करते हैं। कैप्टन उन सब के सामने ही रेट को माने वाला होता है पर जेकब वहाँ आकर उसे रोक देता है और कहता है कि वो उसे ऐसा करने नहीं देगा पर कैप्टन उस पर हमला कर देता है और वो दोनों आपस में ही लड़ने लगते हैं पर बहुत जल्द कैप्टन उसे हरा कर पानी म गिर जाते हैं, रेट के जागनी की वज़ा से वहाँ चारो तरफ अफरा तफरी मच जाती है, राजा अपने आर्मी को उसके उपर हमला करने का आदेश देता है, तभी रेट बलस्टर कैप्टन को दीखता है, जो वहाँ से भाग रहा होता है, वो उसकी तरफ तेजी से है, और उसे एक चटके में वहाँ नीचे गिरा देता है, वो उसे मारने ही वाला होता है, कि तभी वहाँ मेजी आकर उसे रोक लेती है, ये देखकर शभी लोग हैरान हो जाते हैं, जेकब भी उसके पास आ जाता है, और वो महाँ पड़े भाले को उठा कर तोड़ देता है और कहता है कि आज से समुद्री जामवरों का सिकार बंद, वो दोनों रेड ब्लेश्टर के उपर आ जाते हैं, मेजी वहाँ के सभी लोगों को बताती है, क्योंकि किताबे में लिखा हुआ सब गलत है, वो बस एक जूटी कहानी है, जिसे यहाँ के राजा सदियों से लोग हमला करने को कहता है, पर जेनरल भी उस पर हमला नहीं करना चाता था, और अब तो वहाँ के सभी लोग भी मेजी और जेकब का साथ दे रहे थे, वो सब रेड को महां से सही सलामत जाने देने को कहते हैं, और इसके बाद जेकब और मेजी रेड को महां से बाहर निकाल देते कैप्टन क्रो को भी अब एहसास हो गया था कि वह गलत सोचता था उन समुत्री जानवरों के बारे में और उस दिन के बात से सिकारी कभी भी उन समुत्री जानवरों के पीछे नहीं गए और जेकब मेजी के साथ ही रेने लगा एक परिवार की तरह और इसी के साथ के मुवी यही पर खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज डू लाइक एंड सेवर दे वीडियो and प्लीज सब्सक्राइब तो मैं चैनल and प्रेस्ट बिल आइकन